हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में भाई बात करेंगे kushaq के base model और Seltos के base model के बारे में कि कौन सी गाड़ी का base model ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो सकता है या कौन सी गाड़ी का base model कौन सी गाड़ी के base model पे भारी पड़ सकता है फीचर्स और प्राइस के मामले में। तो आज की वीडियो में पूरी डिटेल में बात करेंगे कि क्या कुछ फीचर्स आपको डिफरेंट मिलते हैं, कितना क्या प्राइसिंग में फ़र्क है और कौन सी गाड़ी का बेस वेरिएंट ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए साबित हो सकता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं गाड़ी के फ्रंट लुक्स की। तो भाई लुक्स के मामले में सबकी पसंद अलग-अलग होती है और कोई भी किसी भी गाड़ी की लुक्स को पसंद कर सकता है। फीचर्स की बात करें तो Seltos की जो फ्रंट ग्रिल है वो सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में मिलती है, जबकि kushaq की फ्रंट ग्रिल क्रोम फिनिश की सराउंडिंग के साथ में मिलती है। Seltos में आपको सिल्वर कलर की जो स्किड प्लेट है वो मिलती है, जबकि kushaq में आपको नहीं मिलती है। फोग लैंप्स कोई सी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलेंगे। Seltos की जो हेडलाइट है वो हेलोजन प्रोजेक्टर में आपको मिलती है, जबकि kushaq की हेडलाइट नॉर्मल हेलोजन लाइट आपको मिलती है। Seltos में आपको एलईडी डीआरएल्स नहीं मिलते हैं, जबकि kushaq में आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं। तो ओवरऑल जो फ्रंट लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको शायद नहीं लगता है। साइड लुक की अगर बात करें तो ये दोनों ही गाड़ियों की जो साइड लुक है वो आप लोगों के सामने है और यहाँ से देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी गाड़ी की जो साइड लुक है वो ज़्यादा अच्छी आपको लग सकती है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो 16 इंच के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में आपको टायर्स मिलते हैं। ब्लैक कलर की क्लैडिंग का यूज़ किया गया है जो कि व्हील आर्क के ऊपर से होते हुए गाड़ी में पीछे तक जाती है। डोर सील क्लैडिंग मिल जाती है। Seltos में 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है, जबकि kushaq में 188 mm की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको मिलती है। एबीएस और ईबीडी के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आपको दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं। Seltos में जो टर्न इंडिकेटर है वो फेंडर पे प्लेस किया गया है, जबकि kushaq में वो ओ आर वी एम्स के ऊपर आपको मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में जो ओ आर वी एम्स हैं वो ब्लैक और बॉडी कलर के कॉम्बिनेशन में आपको मिलते हैं। Seltos का जो ए पिलर है वो पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में आपको मिलता है, जबकि kushaq का ए पिलर बॉडी कलर में ही मिलता है और बी पिलर दोनों ही गाड़ियों में मैट ब्लैक फिनिश के साथ में दिए गए हैं। Seltos में आपको रूफ रेल्स नहीं मिलती हैं, जबकि kushaq में रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं ब्लैक कलर के साथ में। बॉडी कलर में ही दोनों गाड़ियों में डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। तो ओवरऑल जो डिफरेंस है वो आप क्लियरली यहाँ से देख सकते हैं। साइड और रियर का जो कंबाइंड लुक है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। Seltos में आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, जबकि kushaq में पावर एंटीना आपको मिलता है। रियर स्पॉइलर और हाई माउंट स्टॉप लैंप दोनों ही गाड़ियों में मिलता है। रियर वाइपर और रियर डिफोगर कोई सी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। Seltos में आपको पीछे सिल्वर कलर की नंबर प्लेट एप्लिक दी गई है, जबकि kushaq में आपको नंबर प्लेट एप्लिक नहीं मिलती है। नीचे चले तो पार्किंग सेंसर्स दोनों ही गाड़ियों में दिए गए हैं। Seltos में आपको सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिल जाती है, लेकिन kushaq में जो स्किड प्लेट है पीछे वो नहीं मिलती है। रिवर्स कैमरा कोई सी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। Seltos में आपको हेलोजन में टेल लैंप्स मिलते हैं, जबकि kushaq में आपको एलईडी में जो टेल लैंप्स हैं वो मिल जाते हैं। तो ओवरऑल जो पीछे की लुक है वो आप यहाँ से देख सकते हैं।
अब चलते हैं इंटीरियर में, तो रिमोट कंट्रोल चाबी मिल जाती है लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक बटन के साथ में। फ्लिप की है तो बटन दबा के आप चाबी को बाहर निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं अंदर की, तो Seltos में आपको जो दरवाजे पे इंटीरियर है वो ब्लैक कलर में मिलता है, जबकि कुशाक में डुअल टोन में इंटीरियर मिलता है। Seltos में सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, जबकि कुशाक में ब्लैक कलर के साथ में डोर हैंडल्स मिलते हैं। चारों ही पावर विंडोज़ दोनों गाड़ियों में दी गई हैं, लेकिन पावर एडजस्टेबल ओ आपको Seltos में नहीं मिलते हैं, मैनुअल मिलते हैं, जबकि कुशाक में आपको पावर एडजस्टेबल ओ मिल जाते हैं। उसके अलावा जो बोतल होल्डर और स्पीकर हैं वो दोनों ही गाड़ियों के दरवाजे पर आपको मिल जाते हैं। ड्राइवर सीट की बात करें तो हाइट एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में जो सीट्स हैं वो आपको फैब्रिक में ही मिलती हैं और एडजस्टेबल हेडरेस्ट दोनों ही गाड़ियों की फ्रंट सीट के ऊपर आपको मिल जाते हैं। और भाई ये है डैशबोर्ड की लुक, तो डुअल टोन में दोनों ही गाड़ियों में डैशबोर्ड की लुक मिलती है, लेकिन अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी गाड़ी का जो डैशबोर्ड है वो आपको ज़्यादा अच्छा लगता है। ड्राइवर के राइट साइड में लाइट के कंट्रोल्स दिए गए हैं। Seltos में आपको सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में एसी वेंट्स मिलते हैं, जबकि कुशाक में पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं। एमआईडी मीटर की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में सेमी डिजिटल एमआईडी मीटर मिल जाता है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, टेम्परेचर और फ्यूल Seltos में आपको एनालॉग दिखता है और जो बाकी की इन्फॉर्मेशन हैं वो आपको डिजिटल दिख जाती हैं, जबकि कुशाक में स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर आपको एनालॉग दिखता है और उसके अलावा जो बाकी की इन्फॉर्मेशन हैं वो आपको डिजिटल दिख जाती हैं। Seltos में आपको average fuel, average speed, distance to empty, low fuel warning, tailgate ajar, gear shift indicator, multi trip, tachometer, digital clock और डिजिटल ओडोमीटर जैसे जो फीचर्स हैं वो मिल जाते हैं। कुशाक की बात करें तो कुशाक में multi trip, low fuel warning, door ajar warning, digital odometer, adjustable colour brightness, outside temperature display जैसे जो फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की अगर बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में जो साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स हैं वो स्टीयरिंग पे मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियां डुअल एयरबैग के साथ में आती है। Seltos में आपको सिल्वर फिनिश के यूज़ के साथ में स्टीयरिंग मिलता है, जबकि कुशाक में क्रोम फिनिश के यूज़ के साथ में आपको स्टीयरिंग मिलता है। Seltos में आपको थ्री स्पोक व्हील मिलता है, जबकि कुशाक में टू स्पोक का जो व्हील है वो आपको मिलता है। Seltos में स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, जबकि कुशाक में टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों तरह के एडजस्टमेंट के साथ में स्टीयरिंग दिया गया है। सेंटर कंसोल पे अगर चलें तो Seltos में आपको मिलता है टू डीन का ऑडियो सिस्टम चार स्पीकर के साथ में, जो कि यूएसबी और ब्लूटूथ से कनेक्ट हो सकता है। लेकिन कुशाक में आपको मिलता है सात इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि छः स्पीकर के साथ में दिया गया है। यूएसबी ब्लूटूथ से कनेक्ट हो सकता है और साथ ही साथ वायर्ड एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले जैसे जो फीचर्स हैं वो भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। Seltos में आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी नहीं मिलती है, जबकि कुशाक में आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी मिल जाती है।
दोनों ही गाड़ियों में मैनुअल एसी और हीटर दिए गए हैं, जिसके की कंट्रोल्स आप यहाँ सेंटर कंसोल पे देख सकते हैं। Seltos में आपको फास्ट चार्जिंग का जो पॉइंट है वो एक्स्ट्रा मिलता है, जबकि 12 वोल्ट का जो एसेसरी आउटलेट है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियाँ सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती हैं और भाई गियर नॉब की जो लुक है वो आप आसानी से यहाँ देख सकते हैं। Seltos में दो कप होल्डर्स दिए गए हैं और फिक्स आर्मरेस्ट दिया गया है स्टोरेज के साथ में, जबकि कुशाक में दो कप होल्डर्स, एक मोबाइल होल्डर और एडजस्टेबल आर्मरेस्ट दिया गया है स्टोरेज के साथ में। दोनों ही गाड़ियों का जो डैशबोर्ड है वो डुअल टोन के साथ में भाई अच्छी लुक आपको दे सकता है। ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में नॉर्मल ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट मिलता है। Manually adjustable day night IRVM दिए गए हैं। Seltos में आपको सनग्लासेस होल्डर मिल जाते हैं और जो फ्रंट कैबिन लाइट है वो भी मिल जाती है, लेकिन कुशाक में आपको फ्रंट कैबिन लाइट तो मिलती है लेकिन सनग्लास होल्डर नहीं मिलता है। वैनिटी मिरर केवल को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे ही आपको मिलता है। Seltos में फिक्स ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं, जबकि कुशाक में फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और पीछे की जो कैबिन लाइट है वो भी दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाती है। ये था इन दोनों ही गाड़ियों का फ्रंट कैबिन। अब बात करें रियर की, तो रियर दरवाजे पे Seltos में सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, जबकि कुशाक में ब्लैक कलर के साथ में ही डोर हैंडल्स मिलते हैं। पावर विंडो के कंट्रोल, बोतल होल्डर और स्पीकर दोनों ही गाड़ियों में मिल जाते हैं। और भाई ये है दोनों ही गाड़ियों की रियर सीटिंग। तो रियर सीटिंग ठीक ठाक लुक दोनों ही गाड़ियों की दे देती है। Seltos में आपको फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं, लेकिन कुशाक में एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं और वो भी तीन हेडरेस्ट आपको पीछे मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में जो पीछे की सीट है वो बेंच फोल्ड के साथ में आपको मिलती है। स्पेस की बात करें तो भाई लगभग बराबर का जो स्पेस है वो आपको दोनों ही गाड़ियों में मिल जाता है। और यहाँ आपको मिलते हैं रियर एसी वेंट्स। Seltos में आपको मोबाइल होल्डर और जो चार्जिंग पॉइंट है वो भी मिल जाता है, जबकि कुशाक में आपको वो दोनों चीज़ें नहीं मिलती है। और पीछे की सीट पे बैठने के बाद भाई इस तरीके की जो डैशबोर्ड की लुक है वो आपकी आंखों के सामने होती है। तो देख सकते हैं कि कैसी क्या जो लुक है वो दोनों ही गाड़ियों के डैशबोर्ड की आपको मिलती है। ये था इन दोनों ही गाड़ियों का इंटीरियर। अब एक बार चलते हैं बूट की तरफ। तो रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में दोनों ही गाड़ियों में पावर बूट आपको मिल जाता है। Seltos में 433 लीटर का बूट स्पेस प्रोवाइड किया गया है, जबकि कुशाक में केवल तीन सौ पिचासी लीटर का जो बूट स्पेस है वही आपको मिलता है। Seltos में आपको पीछे बूट में लाइट वगैरह नहीं मिलती है, जबकि कुशाक में बूट लाइट दी गई है। तो ओवरऑल जो स्पेस है वो आपको कुशाक में कम मिलता है बूट में, Seltos में आपको ज़्यादा मिलता है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के इंजन के बारे में। तो Seltos में चौदह सौ सत्तानवे सीसी, एक सौ तेरह बी एच पी, एक सौ चौवालीस एन एम टॉर्क और 17 किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ में four cylinder 1.5 litre D O H C M P I petrol engine use किया गया है, जबकि कुशाक में नौ सौ निन्यानवे सी सी, एक सौ चौदह बी एच पी, एक सौ अठहत्तर एन एम टॉर्क और 18 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज के साथ में three cylinder one litre T S I turbocharged petrol engine use किया गया है। तो जो पावर है वो कहीं ना कहीं आपको बराबर सी दोनों गाड़ियों में मिल जाती है।
अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के प्राइसिंग की। तो Seltos एच टी ई यानी कि बेस वेरिएंट की जो एक शोरूम कीमत है वो है नौ लाख पचानवे हज़ार और ये ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग ग्यारह लाख बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये तक की। और स्कोडा कुशाक के एक्टिव यानी कि बेस वेरिएंट की जो एक शोरूम कीमत है वो है दस लाख उनचास हज़ार रुपये और ये ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग ग्यारह लाख नब्बे हज़ार की। तो लगभग पैंसठ हज़ार रुपये का जो फ़र्क है वो इन दोनों ही गाड़ियों में आपको मिलेगा। लेकिन जो फीचर्स हैं वो बहुत ज़्यादा डिफर नहीं करते हैं। Seltos में भी अच्छे खासे फीचर्स दिए गए हैं, स्किड प्लेट वगैरह दी गई है जो कि कुशाक में नहीं है। अब उसमें टर्न इंडिकेटर फेंडर पे दिया गया है जबकि कुशाक में ओ आर वी एम्स के ऊपर दिया गया है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो Seltos में भी आपको मिल जाती हैं और कुशाक में थोड़े से ज़्यादा फीचर दिए गए हैं। लेकिन पैंसठ हज़ार का जो फ़र्क है वो शायद कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत दे दे इन दोनों ही गाड़ियों के कंपटीशन में। तो Seltos एच टी ई और kushaq active का जो कंपैरिजन है भाई वो बड़े कांटे का होने वाला है। बड़ी ही ज़ोरदार टक्कर दोनों ही गाड़ियों में होने वाली है। क्योंकि अगर बात होती क्रेटा की तो शायद कहीं ना कहीं कुशाक में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आपको मिल जाते हैं क्रेटा से, लेकिन Seltos में भी भाई बढ़िया फीचर्स आपको मिलते हैं। सात इंच का जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है वही मेनली आप मान सकते हैं कि कुशाक में ज़्यादा मिलता है। उसके बाद अगर बात करें सेफ्टी फीचर्स के बारे में तो भाई सेफ्टी फीचर्स में कुशाक शायद कहीं ना कहीं आगे हो जाती है, क्योंकि कुशाक में कई सारे जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो आपको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी हो गया, multi collision braking, electronic differential lock, anti slip regulating, motor slip regulating और रोल ओवर मिटिगेशन जैसे जो फीचर्स हैं वो आपको भाई कुशाक में एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो सेफ्टी के तौर पे अगर बात करें तो कुशाक सेफ्टी के मामले में बेटर साबित हो सकती है। तो भाई यही था आज का रिव्यू, और शायद ये वीडियो आपकी कहीं ना कहीं हेल्प करे अगर आप भी इन दोनों ही गाड़ियों के बीच में फंसे हुए हैं और इन दोनों ही गाड़ियों में से किसी एक को चुनना भाई बड़ा मुश्किल काम आपके लिए साबित हो सकता है। तो ध्यान से चुनें, क्योंकि पैसा एक बार लगाना है, बार बार आप अपनी गाड़ी नहीं खरीद सकते हैं। तो ढंग से चॉइस करें और अच्छी गाड़ी आप खरीदें। उम्मीद है जो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।